Realme XT, इसके bootloader को कैसे unlock करना है, वो इस वीडियो में हम जानेंगे, सबसे पहले आपको unlock tool, ये application को download करके install करना है अपने phone पे, इसका download link आपको description box में मिल जाएगा, उसके बाद जब आप इस app को खोलेंगे तो वहाँ पर आपको start app line का एक option देखेगा, उसके आपको click कर देना इसके server इसको check करेंगे, और एक घंटे बाद जब आप फिर से इस app को खोलेंगे, तो वहाँ आपको आपका status दिखेगा, अगर review successful है, तब आप आगे बार सकते हैं, उसके नीचे आपको एक option देखेगा, start the in-depth test अगर successful हो जाता है, इस पे आपको click कर देना है, जैसी आप य ADB fastboot tools folder को download करके install कर लेना है, इसका downloading description box में है, इसके बाद अपने phone को USB cable से connect कर दीजिएगा, जहाँ पर आप ADB को install करेंगे, उसके अंदर आपको platform tools folder मिलेगा, उसके अंदर आपको जाना है, वहाँ पे shift key को दबाए रखना है, और right click mouse का दबाना है, तो एक command prompt window खुल bootloader और enter करना है, और दूसरा command जो है, fastboot space flashing space unlock, इसको भी type करके enter करना है, उसके बाद कुछ इस तरह की screen आपको देखेगी, अब अगर आपको अपने phone को unlock करना है, bootloader को तो आपको volume up दबाना है, इनकेस अगर आपका mind change हो गया है, unlock नहीं करना चाहते हैं, तो volume down दबा तो कुछ इस तरह की screen आजाएगी, वहाँ पर आपको जो yellow color में command देख रहा है, fastboot space reboot, ये आपको डालना है, और इसके तुरंद बात आपका जो phone है, वो automatically reboot हो जाएगा, और ये in-depth test mode में पहुच जाएगा, और आपका unlocking process शुरू हो जाएगा, जब ये process खतम हो जाए, तो आपको अपने phone की main screen पर आजाएगा, आपका जो phone का realme XT का bootloader है, वो successfully unlocked हो चुका है, वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दवाएगा,